नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने trading चैनल में Trading With Rohan में। दोस्तों, अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि intraday trading किस तरह से की जाती है। लोग ज़्यादा से ज़्यादा लॉस intraday trading में ही कर रहे हैं। तो इसका सलूशन मेरे पास है। मैंने एक स्ट्रैटेजी बिल्डअप की है, वो स्ट्रैटेजी किस तरह से यूज़ करनी है, हमको प्राइस एक्शन क्या देखना है एंड हमको रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो किस तरह से देखना है, ये हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं। तो दोस्तों, ब्रेकआउट trading क्या होती है? अक्सर लोग इंट्राडे पे ब्रेकआउट trading करते हैं। अब ब्रेकआउट trading क्या होती है, यानी कि ये कैंडल है, मान लीजिए मार्केट यहाँ से नीचे गया, then upside गया, तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस बना हुआ और एक बड़ा सा कैंडल जब इसे क्रॉस करता है तो हम इसे कहते हैं ब्रेकआउट trading. हम अपनी पोजीशन या हम अपना इन्वेस्टमेंट या अपनी trading की जो भी कैपेसिटी के हिसाब से हम यहाँ पे अपनी पोजीशन बिल्ड करते हैं। और यहाँ पे जब बड़ा सा ब्रेकआउट या बड़ा सा मूव आता है तो हमको एक बड़ा सा प्रॉफिट होता है। तो बेसिकली इसे कहते हैं ब्रेकआउट trading. अभी हमको क्या करना है और हमको स्ट्रेटजी किस तरह से यूज़ करनी है, तो दोस्तों आप सभी लोगों का मैं एक ऑटोमेटिक सोल्यूशन लेकर आया हूँ। आपको एक स्कैनर देने वाला हूँ, वो स्कैनर से आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि कौन से स्टॉक में ब्रेकआउट trading आने वाली है या कौन से स्टॉक में ब्रेकआउट होने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स यहाँ पे देख लेते हैं 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए एक रेजिस्टेंस मिल रहा था बैंक निफ्टी को और यहाँ पे एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस था। तो देखिए क्या हुआ, मार्केट नीचे गया, नीचे जाने के बाद यहाँ पे एक सपोर्ट मिला और यहाँ पे भी एक अच्छा खासा सपोर्ट मिलने के बाद गैप अप ओपनिंग हुए and then market upside rally दी है। तो यानी कि यहाँ पे क्या था, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट मिला है और एक बड़ी रैली आई है। तो ये स्टॉक में भी किस तरह से फाइंड आउट करना है ये हम कर पाएंगे कि कौन सी कैंडल प्रोबेबिलिटी है कि इस तरह से क्रॉस करेगी एंड then हमको एक बड़ा सा बूम मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों, उसके लिए मैं एक स्कैनर देने वाला हूं आपको। तो हम चलेंगे चार्टिंग पे। तो दोस्तों ये चार्टिंग का वेबसाइट है, अगर आपने अपना आईडी नहीं बनाया तो आप इसमें अपना आईडी बना लीजिए। और मैंने एक ऑलरेडी स्कैनर बना के रखा है आप सभी लोगों के लिए, that is 15 minutes breakout. 15 minutes में कैसे ब्रेकआउट को फाइंड आउट करना है, तो आपको क्या करना है, ये स्कैनर मैं आपको अपने टेलीग्राम पे शेयर करने वाला हूँ, तो मेरे टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन्ड है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं ये स्कैनर किस तरह से वर्क करता है। जैसे रन स्कैन करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लार्सन एंड टूब्रो लिमिटेड आ गया है। तो चलिए दोस्तों 15 मिनट्स में लार्सन एंड टूब्रो को देखते हैं कि लार्सन एंड टूब्रो किस तरह से वर्क करता है। तो दोस्तों आपको 15 मिनट्स नहीं देखना, पहले डेली टाइम फ्रेम देखना है। डेली टाइम फ्रेम पे हम देखेंगे स्टॉक किस तरह से मोमेंटम में। तो आप देख सकते हैं स्टॉक एक हायर हाई बना रहा है एंड अच्छे खासे मोमेंटम में, और यहाँ से ब्रेकआउट मिला तो एक अच्छा खासी रैली दे सकता है। तो will move back to 15 minutes. जैसे आप 15 मिनट्स में आ जाओगे, आपको दिख रहा है कि यहाँ पे एक बहुत बढ़िया रैली आई है, यानी कि यहाँ पे एक बड़ा मोमेंटम बिल्टअप हो चुका है ये जोन के अंदर। तो आप अपनी पोजीशंस यहाँ पे किस तरह से लो लेओगे? तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी एक रेड एंड ग्रीन कैंडल है, यानी कि यहाँ पे सेलर्स नीचे पुश करे बट बायर स्ट्रांग है, यहाँ से अपसाइड गया। फिर से यहाँ से सेलर नीचे पुश करे, फिर से बायर ने अपनी पोजीशंस बनाई और यहाँ से मार्केट अपसाइड गया। तो आप क्या कर सकते हो, इस जोन को मार्क कर सकते हो। Let me mark this zone. आप इस जोन को मार्क कर सकते हो एज अ सपोर्ट जोन। अब देखिए आपने सपोर्ट जोन तो मार्क कर लिया है और यहाँ पे देखिए आपने तकरीबन ऑलमोस्ट अराउंड थर्टी फोर्टीन पॉइंट का या ट्वेल्व पॉइंट का एक अपने जोन मार्क किया है। तो आपको रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो भी उस तरह से लेना होगा। अगर आप यहाँ पे एक सपोर्ट जोन मेंशन कर रहे हो तो रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो आप वन इस टू टू का लेके आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट वन इस टू टू का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो कल अचीव हो जाएगा अगर मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट देता है, यानी कि लार्सन एंड टुब्रो। अगर यहाँ से आपको ब्रेकआउट मिल जाता है तो आप अपनी इंट्राडे की पोजीशन इसमें बना सकते हैं। अब चलिए दूसरा स्टॉक देखते हैं, एच डी एफ सी। तो चलिए एच डी एफ सी में किस तरह से ट्रेड होगा ये देखते हैं। दोस्तों यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपको रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो। अब देखिए यहाँ पे भी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मिल रहा है, तो आप ये जोन पे भी आप देख सकते हैं, ये वाले जोन पे से भी आपको एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। तो देखिए यहाँ से भी एक अच्छा खासा ब्रेकआउट मिल रहा है, तो ये आपको ब्रेकआउट stocks दे देगा। आप देखिए सेकंड इज आईटीसी, आईटीसी को देखते हैं, सुपर्ब। अब देखिए आपको, मैं आपको यही बताने की ट्राई कर रहा था। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है। देखिए यहाँ पे देखिए this is called a breakout candle. ये देखिए इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया। अगर कल अच्छा खासा मोमेंटम मिलेगा तो आईटीसी को अपसाइड जाने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक ब्रेकआउट भी मिला है अच्छा खासा पैटर्न भी बना है। तो आप देख सकते हैं this is called pole and this is called flag. तो फ्लैग एंड पोल पैटर्न के एंड से हमको एक ब्रेकआउट अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो आपको देखिए देखिए 15 टाइम मिनट्स में आपको ऐसे सब ब्रेकआउट या ऐसे पैटर्न्स भी चेक करने होंगे। तो देखिए फ्लैग एंड पोल पैटर्न पे हमको यहाँ पे भी ब्रेकआउट मिल रहा है एंड एक हमको रेजिस्टेंस मिल रहा था, रेजिस्टेंस के बाद एक ब्रेकआउट मिला है। तो चलिए दूसरा स्टॉक देखते हैं, that is B E L. B E L देखते हैं, इस भारत इलेक्ट्रॉनिक्स। अब आप देख सकते हैं दोस्तों, अब देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए यहाँ पे एक बार मार्केट अपसाइड गया, देन उस लेवल को क्रॉस नहीं कर पाया। सेकेंड टाइम जब इसको क्रॉस किया तो यहाँ पे रिजेक्शन मिला, जिसकी वजह से बीईएल नीचे आया एंड थर्ड टाइम अगेन ये पोजीशन में आ रहा है। तो अब आप देख सकते हैं काफ़ी टाइम ये stocks यही पोजीशन में है। अगर कल हमको यहाँ से ब्रेकआउट मिलता है देन हम इसमें अपना ट्रेड बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये इंडिकेटर या ये जो scanner है आपको ऑलरेडी बता देता है कि कहाँ पे ब्रेकआउट होने के ज़्यादा चांसेस हैं और आप इस लाइव मार्केट में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम लास्ट स्टॉक देख लेंगे, अंबुजा सीमेंट देख लेते हैं। तो अंबुजा सीमेंट्स में देखते हैं क्या हो रहा है। अब देखिए दोस्तों, हायर हाइज बना रहा है तो आपको इस तरह के stocks मिलेंगे। अब देखिए यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जोन था जिसकी वजह से स्टॉक नीचे आ गया है। अब देख सकते हैं यहाँ से प्राइस एक्शन देखिए, यहाँ से नीचे आया है। देन देखिए बहुत सारी कैंडल्स ने इसको ट्राई किया क्रॉस करने का, एंड देन अल्टीमेटली यहाँ पे एक ब्रेकआउट होने के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि देखिए दोस्तों ऑलरेडी बहुत बार रीटेस्ट कर चुका है। यहाँ पे भी कुछ कैंडल ने रीटेस्ट किया है एंड देन रीटेस्ट के बाद अगेन एक ब्रेकआउट की उम्मीद यहाँ पे दिख रही है। तो आप अपना रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो किस तरह से यहाँ पे सेट करोगे, तो हमको हम अपने पोजीशंस लॉन्ग बनाने वाले हैं, तो हम यहाँ पे इंडिकेट कर लेंगे। देखिए दोस्तों, आप इस तरह से अपनी पोजीशंस बना सकते हो, जितना रिस्क लिया है उतना ही वन इस टू टू का रिवॉर्ड ले सकते हो। तो यहाँ पे वन इस टू टू के रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो पे हम यहाँ पे इस तरह से ट्रेड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा इंडिकेटर, यानी कि ये जो इस तरह से हमको scanner में ट्रेड करना है। तो ये scanner मैं अपनी टेलीग्राम के चैनल में ज़रूर शेयर कर रहा हूँ, तो मेरी टेलीग्राम चैनल को ज़रूर शेयर, अ, ज्वाइन कीजिए। और अगर आपको लग रहा है यहाँ से आपको को ज़रूर सीखने मिला है तो मेरी चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइए और ढेर सारा प्यार कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। Thank you friends for watching Trading with Rohan.